फ्रेंड्स, आज हम बात कर रहे हैं trident लिमिटेड की। trident ltd के स्टॉक में आज थोड़ी सी गिरावट देखने को मिली और इस गिरावट के पीछे वजह है प्रॉफिट बुकिंग। बड़े फंड हाउस के द्वारा काफ़ी ज़्यादा बड़ी मात्रा में आज माल बेचा गया, भारी वॉल्यूम के साथ में आज कामकाज हुआ है। तो ये जो प्रॉफिट बुकिंग है ये तो लाजमी है, होनी है। इतनी शानदार तेजी बन चुके तो उसके बाद प्रॉफिट बुकिंग तो आएगी ही आएगी। और फ्रेंड्स, मैं लगातार आपको प्रॉफिट बुकिंग के लिए कहते रहता हूँ क्योंकि प्रॉफिट बुकिंग करनी ही चाहिए। stock market में हम आए तो कमाने के लिए, अगर प्रॉफिट बुक नहीं करोगे तो फायदा क्या, फिर से स्टॉक नीचे आ जाएगा, फिर आपको क्या मिलेगा। काफ़ी लोग कमेंट करके कहते हैं सर आप बार बार प्रॉफिट बुकिंग के लिए क्यों बोलते हो, आप तो रिटेल इन्वेस्टर को मरा रहे हो। फ्रेंड्स, हकीकत में हमें हर बात आपको शेयर करनी ज़रूरी है। अगर मैं आपको मिसगाइड करूंगा और अगर आपको समय पे प्रॉफिट बुक करने के लिए नहीं बोलूँगा तो ये मेरी सबसे बड़ी गलती है और मैं ऐसा कभी नहीं करूंगा, क्योंकि ऑलरेडी मैं हमेशा हर शेयर में आपको प्रॉफिट बुकिंग के लिए बोलता हूं, क्योंकि शेयर की प्राइस फिर नीचे आती है, फिर मौका मिल जाता है एंट्री का। लेकिन जिसका लॉन्ग टर्म का नजरिया उसको मैं हमेशा बोलता हूं कि आप बने रहे, आपको कोई डरने की बात नहीं है, इसके टारगेट बहुत ऊंचे हैं। लेकिन जो शॉर्ट टर्म के लिए इन्वेस्टमेंट करना चाहता है, जो इन्वेस्टमेंट करके उसमें अच्छा पैसा कमाना चाहता है, उनके लिए तो ज़रूरी है कि एंट्री और एग्जिट उनको बताना चाहिए, कहाँ पे एंट्री करनी है और कहाँ पे एग्जिट करना है, ये रेगुलरली बताना चाहिए। और मुझे पता है इसका एंट्री पॉइंट कौन सा है और एग्जिट पॉइंट कौन सा है, तो वो आपके साथ मैं रेगुलरली शेयर करता ही रहता हूँ। वो आपको निर्णय लेना है कि आपको उसमें प्रॉफिट बुक करना है कि नहीं, क्योंकि ये काफ़ी बार हो चुका है। इससे पहले भी यस बैंक के समय हुआ था, जब यस बैंक का स्टॉक मैंने थर्टीन के आसपास खरीदारी करवाई थी तो उनको मैंने सेवनटीन से लेकर एटीन के नाइनटीन के आसपास लगातार बोला, बार बार हर वीडियो में बोला कि आप प्रॉफिट बुक कीजिए। तब भी लोग यही कमेंट करते थे, सर इतना तेजी से स्टॉक बढ़ रहा है, आप प्रॉफिट बुक करने की बात करते हो। और जब गिरने लगा तो फिर हमको दोष देते हैं कि सर आपने बताया था ये तो स्टॉक नीचे आ गया। तो जब प्रॉफिट बुकिंग के लिए बोलता तो आपको प्रॉफिट बुक कर लेनी चाहिए, और अगर नहीं किए तो लॉन्ग टर्म के लिए रखिए। बहुत अच्छी चीज़ आपको दी है मैंने, ऐसे स्टॉक आपको बताया जो हमेशा मल्टी बैगर बनेंगे, इन स्टॉक के अंदर बहुत ज़्यादा दम है। ऐसे स्टॉक मैं नहीं बताता हूँ जिसके अंदर बढ़ने की संभावना नहीं हो। तो आपका नजरिया दो टाइप का होता है, या तो आप शॉर्ट टर्म पे प्रॉफिट बुक करते रहे या फिर लॉन्ग टर्म के लिए रख के भूल जाए। ये स्टॉक आपको बहुत ज़्यादा रिटर्न देंगे। तो फ्रेंड्स, ये प्रॉफिट बुकिंग है और बड़े फंड हाउस के माध्यम से हुई तो उसको हम डिस्कस करेंगे। साथ में एक बड़ी अपडेट निकल कर आई है डिविडेंड के लिए, उसको भी डिस्कस करेंगे। लेकिन फ्रेंड उससे पहले अगर आप पहली बार हमारे चैनल पे आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, एक बेल आइकॉन दबा दीजिए ताकि जब भी नया वीडियो बने पहला नोटिफिकेशन आपको मिले। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर जरूर कीजिए। चलो फ्रेंड्स वीडियो स्टार्ट करते हैं। मैं हूँ आपका दोस्त एस बी दवे और हमारे अपने चैनल online kamai में आपका बहुत बहुत स्वागत है। एक बार हम कारोबार को डिस्कस करेंगे। स्टॉक ओपन हुआ फोर्टी पॉइंट सेवन जीरो पर, हाई बनाई फोर्टी वन पॉइंट टू फाइव की और लो है थर्टी सेवन पॉइंट थ्री फाइव का, और एंड में थर्टी नाइन पॉइंट वन फाइव पर करीब ज़ीरो पॉइंट थ्री एट परसेंट गिरावट के साथ में क्लोजिंग आई है। और ये जो गिरावट है ये एक्चुअल में मिड में आके हुई है, न इसमें हमें बड़ी गिरावट दिख रही है और न इसमें बड़ी रिकवरी दिख रही है, क्योंकि इसका पीछे वजह यह है कि दोनों तरफ का आज पलड़ा सेम था। बड़ी वैल्यूबल बाइंग भी हो रही थी, बड़े फंड हाउस के माध्यम से खरीदारी भी हो रही थी और सामने बड़े फंड हाउस बड़ी क्वांटिटी के मात्रा में माल बेच भी रहे थे, और इसीलिए जो हमें क्लोजिंग है वो लगभग फ्लैट होते हुए दिखाई दी है इसकी। तो यहाँ पर अभी पलड़ा दोनों तरफ जा सकता है, यानी एक तरफ बड़ा करेक्शन भी आ सकता है या फिर स्टॉक के अंदर फिर से आप फाइव परसेंट का अपर सर्किट भी लग सकता है। दोनों संभावनाएं फिलहाल बनी हुई है।
इसलिए अगर आप समय समय पर अपना आपका नजरिया अगर शॉर्ट टर्म मिड टर्म का है तो आप भी प्रॉफिट बुक करते रहे। चलते हैं बीएसई की तरफ। तो बीएसई में one crore sixty six lakh seventy three thousand का वॉल्यूम हुआ और सामने seventy four lakh twenty one thousand की डिलीवरी उठाई गई और डिलीवरी का परसेंटेज है forty four point five one percent. बात कर लेते हैं एनएससी की, nine crore eighty one lakh fifty two thousand का वॉल्यूम हुआ और सामने four crore twenty nine lakh forty five thousand की डिलीवरी उठाएगी और डिलीवरी का percentage forty three point seven five percent. तो दोनों एक्सचेंज में बहुत ही शानदार कामकाज हुआ है और भारी वॉल्यूम के साथ में कामकाज हुआ है। अगर हम इसके वॉल्यूम को एनालिस करें तो पिछले एक महीने में सबसे भारी वॉल्यूम आज हुआ है। पिछले एक महीने पहले इसका फोर करोड़ का वॉल्यूम था, वन वीक पहले सेवन करोड़ का वॉल्यूम हुआ था, कल इसका फाइव करोड़ का वॉल्यूम था, लेकिन आज फोर्टीन करोड़ का वॉल्यूम हुआ है। तो बहुत ही भारी वॉल्यूम आज हुआ है और दोनों तरफ की आज रस्सा कसी रही है। एक तरफ बहुत तेज़ी से माल बेचा गया है, प्रॉफिट बुकिंग गई है, तो दूसरी तरफ बड़े हाथ से खरीदारी की गई है, बड़े फंड हाउस लगातार खरीदारी करें, तो इसलिए स्टॉक अभी भी बहुत ज़्यादा मजबूत बना हुआ है। ये ना समझे आप कि यहाँ पे लोअर सर्किट का बड़ा दौर शुरू हो जाएगा। अगर गिरावट भी होगी तो मामूली आपको दो चार पाँच प्रतिशत की देखने को मिल सकती है, लेकिन यहाँ पे वैल्यूबल बाइंग बहुत ज़्यादा है। Seven point one zero fifty two week का लो है और forty one point two five इसका फिफ्टी टू वीक का हाई है। फिलहाल स्टॉक थर्टी एट के आसपास ट्रेड कर रहा है, फोर्टी वन इसने बता दिया, तो काफ़ी अच्छा लोगों को रिटर्न मिला था, लोगों ने अपना प्रॉफिट बुक किया है। अब trident लिमिटेड की तरफ से एक अपडेट निकल कर आ चुकी है। trident लिमिटेड डिविडेंड देने जा रही है आपको और उसके लिए उन्होंने रिकॉर्ड डेट घोषित कर दी है। तो फ्रेंड्स उनतीस अक्टूबर को आपको डिविडेंड भी दिया जाएगा, उसकी रिकॉर्ड डेट आ चुकी है और जो डिविडेंड है वो घोषित किया जाएगा इक्कीस अक्टूबर को, जब इसके मीटिंग हो कंपनी की, उसके अंदर डिविडेंड की घोषणा की जाएगी और वो आपको फिर उनतीस अक्टूबर को आपको डिविडेंड दिया जाएगा। न्यूज़पेपर में इन्होंने डिटेल दे दी है कि डिविडेंड आपको मिलने वाला है। तो कंपनी लगातार हर तरह से पारदर्शी तरीके से काम करती है और आपके लिए डिविडेंड एक मिलने वाला है और कंपनी लगातार अपने जो भी प्रॉफिट है उसमें आपको हिस्सेदार बना रही है। इससे ईमानदार कंपनी मैंने नहीं देखी है जो इतना शानदार ईमानदारी से काम करे और लोगों को इतना शानदार प्रॉफिट भी दे। छोटी सी कंपनी है जो लगातार बड़ी होने की कोशिश कर रही है क्योंकि इसकी मंशा साफ है। अब हम चलेंगे उस बड़ी डील की तरफ। आज जो बड़ी बड़ी आज डील हुई है जिसके माध्यम से माल आज बेचा गया और ख़रीदा गया है, तो बाजार शुरू होते ही करीब नौ बजकर सोलह मिनट पर forty one point two five की प्राइस से करीब इलेवन लाख शेयरों की एक बड़ी डील हुई और उसके बाद में वापस नौ बजकर छत्तीस मिनट पर forty one point two five की प्राइस से फिफ्टीन लाख फिफ्टी थाउजेंड शेयरों की एक बड़ी डील हुई और फिर उसके बाद नौ बजकर सैंतीस मिनट पर twenty one lakh ninety thousand शेयरों की एक बड़ी डील हुई और उसके बाद में फिर नौ बजकर सैंतीस मिनट पर नाइनटीन लाख सिक्सटीन थाउजेंड शेयरों की एक बड़ी डील हुई फोर्टी वन ट्वेंटी फाइव की प्राइस से। फिर नौ बजकर सैंतीस मिनट पर ही फोर्टी वन पॉइंट टू फाइव की प्राइस से nineteen lakh seventy five thousand शेयरों की एक बड़ी डील हुई और उसके बाद फ्रेंड्स दस बजकर ग्यारह मिनट पर फोर्टी वन पॉइंट टू जीरो की प्राइस से ट्वेंटी थ्री लाख शेयरों की एक बड़ी डील हुई है और उसके बाद में वापस दस बजकर पच्चीस मिनट पर फोर्टी वन पॉइंट टू फाइव की प्राइस से थर्टीन लाख शेयरों की एक बड़ी डील हुई है।
फिर दस बजकर पच्चीस मिनट पर फोर्टीन लाख शेयरों की एक बड़ी डील हुई और फिर दस बजकर पच्चीस मिनट पर ही फिफ्टीन लाख शेयरों की एक बड़ी डील हुई। तो लगातार आप देखो सुबह बाजार खुलते ही बहुत भारी भारी डील में हुई है और काफ़ी भारी मात्रा में खरीदारी भी की गई है और सामने लोगों ने माल बेचा भी है। फिर दो बजकर छियालीस मिनट पर फोर्टी वन पॉइंट वन फाइव की प्राइस ट्वेंटी एट लाख शेयरों की एक बड़ी डील हुई है और उसके बाद में फिर thirty nine point nine five की प्राइस से टेन लाख शेयरों की एक डील हुई और उसके बाद तीन बजकर एक मिनट पर थर्टी एट पॉइंट थ्री जीरो की प्राइस से फोर्टी एट लाख शेयरों की बिकवाली हुई और उसके बाद में तीन बजकर एक मिनट पर थर्टी एट की प्राइस से सेवनटीन लाख शेयरों की एक बड़ी डील हुई। तो आज बहुत भारी मात्रा में बड़ी डील के माध्यम से बड़े फंड हाउस ने माल बेचा भी है और माल खरीदा भी है। दोनों तरफ का आज माहौल था और इसके बीच में स्टॉक बहुत ज़्यादा मजबूत लग रहा है। निवेश आप बनाए रखें, अगर आपका लॉन्ग टर्म नजरिया तो आपको डरने की जरूरत नहीं है, लेकिन अगर आपने शॉर्ट टर्म और मिड टर्म के लिए निवेश किया और आपको अच्छा खासा प्रॉफिट मिल रहा है तो प्रॉफिट बुक करते रहे। बाजार में कभी भी करेक्शन आएगा तो फिर स्टॉक आपको फिर से नीचे भी मिलेगा। एक बार इसके पिवट लेवल को चेक कर लेते हैं। यहाँ से अगर स्टॉक स्लिप होता है थर्टी एट पॉइंट वन जीरो का इसका फर्स्ट सपोर्ट है, नीचे और स्टॉक स्लिप हुआ तो थर्टी सिक्स पॉइंट नाइन जीरो तक जा सकता है और तीसरा जो सपोर्ट निकल के आ रहा है वो है थर्टी सिक्स पॉइंट थ्री जीरो। तो गिरावट में फिलहाल ये थर्टी सिक्स तक जा सकता है। ऊपर की तरफ मूव करने में जो टारगेट निकल के आ रहा है वो है थर्टी नाइन पॉइंट नाइन जीरो पर फर्स्ट टारगेट है, सेकंड टारगेट इसका फोर्टी पॉइंट फाइव जीरो का है और थर्ड टारगेट इसका फोर्टी वन पॉइंट सेवन जीरो है। तो फिलहाल अगर तेजी में ऊपर स्टॉक की तरफ जाना है, ऊपर की तरफ मूव करने लगेगा तो फोर्टी वन तक जा सकता है और गिरावट में थर्टी सिक्स तक रह सकता है। तो ये फिलहाल संभावना बन रही है और ये कंपनी बहुत ही मजबूत है और क्वार्टर टू का रिजल्ट इस बार दमदार रहेगा। जिस तरह से कंपनी की तरफ से जो बातें निकल के आ रही है, जिस तरह से कंपनी अनाउंसमेंट करने जा रही है, उससे लग रहा है कि इस बार धमाका हो सकता है। रिजल्ट में हमें बहुत बड़ी पॉजिटिव खबर सुनने को मिल सकती है। तो उसके बाद स्टॉक की प्राइस में बहुत बड़ी तेज़ी बनने वाली है। और आपका अगर लॉन्ग टर्म का नजरिया तो आपको डरने की कोई बात नहीं है। मैंने आपको पहले ही कहा हुआ है, आने वाले एक से दो साल के अंदर स्टॉक की प्राइस हंड्रेड क्रॉस करेगी और पाँच साल तक अगर आप इसको निवेश बनाए रखें तो ये फाइव हंड्रेड को क्रॉस करेगा। बिल्कुल इस टारगेट तक जा सकता है, आप निवेश बनाए रखें, लेकिन शॉर्ट टर्म में निवेश किया हुआ है तो समय समय पर प्रॉफिट बुक करें, जैसे नीचे मौका मिले फिर से एंट्री करें। लेकिन फ्रेंड कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से एडवाइस ले ले या अपना खुद का रिसर्च करें, क्योंकि मैंने वीडियो आपके एजुकेशनल पर्पज के लिए ही बनाया। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर जरूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए।